साथियों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि EVM खराब होने की दशा में हमें क्या करना है। तो EVM में कोई टेक्निकल फॉल्ट अगर किसी भी टाइम होता है तो ऐसी कंडीशन में आपको बिल्कुल नहीं घबराना है, क्योंकि EVM एक टेक्निकल मशीन है, इसमें किसी भी समय कोई टेक्निकल प्रॉब्लम हो भी सकती है। तो इसकी हम तीनों कंडीशन देखते हैं। सबसे पहली कंडीशन है, पार्टी रवानगी के समय से मॉक पोल के दौरान तक अगर आपका बी यू, सी यू या वी वी पैट में से कोई एक भी ख़राब होता है तो केवल उसे ही बदला जाएगा। मान लीजिए आपकी पार्टी पोलिंग बूथ के लिए रवाना हुई और इस दौरान आपका वीवीपैट ख़राब हो गया या कंट्रोल यूनिट ख़राब हो गया तो सिर्फ उसे ही बदला जाएगा जो आपका ख़राब होगा, पूरा सेट नहीं बदला जाएगा। मान लीजिए आपका मॉक पोल हो गया, दूसरी कंडीशन है, और वास्तविक मतदान आपका चल रहा है, इस बीच आपका बी यू अथवा सी यू ख़राब हो गया या दोनों ख़राब हो गए, तो ऐसी कंडीशन में B U, C U, V V PAT का पूरा सेट बदला जाएगा। फिर उसके बाद आपको नया सेट मिलेगा, नए सेट पर आपका मॉक पोल कराया जाएगा। इस मॉक पोल में 50 मत नहीं डाले जाएंगे, केवल एक एक वोट डाला जाएगा सभी प्रत्याशी को, नोटा सहित सभी प्रत्याशी को एक एक वोट डाला जाएगा। तीसरी कंडीशन है, वास्तविक मतदान प्रारंभ होने के बाद मान लीजिए आपका वीवीपैट ख़राब हो गया तो सिर्फ वीवीपैट ही बदला जाएगा, पूरा सेट नहीं बदला जाएगा और मॉक पोल नहीं होगा। अगर आपको कोई और भी जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।